क्लास नाइट सब्जक्ट इंग्लिश और लास्ट लसन में हमने मोती कुझ बढ़ा था ये एक स्टोरी है किसके मुतलिक एक हाथी के मुतलिक जिस हाथी का नाम है मोती कुझ और इसे हाथी को जो ड्राइव करता है इस हाथी का महुत जो हथ था उसका नाम क्या था दीसा तो इन दोनों की ये स्टोरी हमने लास्ट क्लास में पड़ी थी और आज हम इसी स्टोरी को कंटिन्यू करने जा रहे हैं Once a week, Disa led Moti Gush down to the river. Moti Gush lay on his back in the shallows while Disa rubbed him with a quair swab and a brick. Disa जो था, वो इस हाथी को, इस elephant को, Moti Gush को हर हफते एक बार कहां लेता था, हर हफते एक बार दिर्या पे लेता था, ताकि वो इसकी साफ सफाई कर सके इसकी साफ सफाई के लिए उसने क्या रखा था, एक quair swab रखा था और एक brick रखी थी, एक int रखी थी और एक quair swab जिसे ही इसको स्वाफ करता था Moti Gush never mistook the pounding blow of the brick or smack of the quair swab that warned him to get and turn on the other side तो ये से क्या करता था, जब ये एक साइड से साफ होता था, तो ये इस brick से इसे जोर से मारता था और Moti कुछ समझ जाता था, कि मैं एक साइड से साफ हो चुका हूँ, और मुझे अब turn करना है on the other side ताकि मोटी ये दीसा मेरा जो मास्टर है, वो मुझे उस साइड से भी साफ करें इसके बैद दीसा क्या करता था, उसके पैर देखता था, कि कहीं उसके पैर में कहीं कोई चोड तो नहीं आई है, कोई गंदगी तो नहीं है and examine his eyes, इसके बैद उसकी आँखों की जाँच पर ताल दीसा करता था, क्योंकि इसकी जो आँखे हैं कहीं, जखमी तो या कहीं, इसमें कुछ, सफाई के लिए कुछ, अगर कुछ था तो दीसा उसे वो साफ करता था and turn to the corners of his mighty ears in case of source, इसके बैद इसकी कान, जो कि हाथी की कान जो है, वो बहुत बड़े होते हैं और उसको भी examine करता था, check up करता था कुछ दीसा, कोई कोई जखम काम करते हुई तो नहीं लगा है, ताकि दीसा उसे भी साफ करे, उसे भी examine करे, उसे भी check करे after inspection, the two would stand up, फिर जब ये inspection, ये check up खत्म होता था, फिर ये दोनों खड़े होते थे, मोती कुछ, all black and shining, मोती कुछ का जो असली रंग था, black, और ये चमकदार होता था, इस साफ सफाई से, waving a torn tree branch 12 feet long in his trunk, अपने इस ट्रंग में क्या, ये बहुत बड़ा एक पेर, जो पेर का प्रांच रखता था, किस में अपने उस trunk में, जो हाथी का trunk होता है, उसी में, दीसा knotted up his own long wet hair, दीसा भी अपने आपको साफ करता था, इसके वो लंबे बाल जो वो से भी बान देता था, it was a peaceful well paid life till दीसा felt the return to, return or the desire to drink deep, एक दिन, ये दोनों जो थे, ये peacefully रह रह रहे थे, तब तक, जब तक दीसा को एक दिन लगा, कि मैं जो शराब पीता हूं, ये मेरे लिए काफी नहीं है, मुझे इससे ज्यादा शराब पीनी है, इसके लिए इसे क्या करना पड़ा, the little amount of liquor that he got did not satisfy him, इसे इसका पेट नहीं बता था, इस थोड़े से शराब से, he went to the planter, my mother is dead, he said he weeping, he is planter के पास, अपने माले के पास चला गया, और उसे बोला कि मेरी मा मर गई है, she died on the last plantation two months ago and she had died once before when you were working for me last year, said the planter who knew something of Disa's ways, लेकिन ये planter जो था, इसने इसका जूट पकड़ लिया, इसने इसे बोला कि आपने ये जूट मुझे से पहले भी बोला है, और आज आप फिर से मुझे ये जूट बता रहे थे, उसे पता था कि Disa को जब यहां से चुटी लेनी होती है, जब इसे कहीं जाना होता है, तो ये मुझे से अपनी मां के बारे में गलत बोलता है कि वो मर गई है, then it was my aunt and she was just the same as my mother to me, said Disa weeping more than ever, तो Disa ने उसे क्या बोला, अब दूट जूट बोला, कि वो मेरी चाची थी, आंट थी, जो मर गई थी, चाची भी किस की तरह होती है, मां की तरह होती है, अब मेरी चाची मर गई है, who bought the new set the planter, प्लांटर ने इसे बताया कि आपको किस ने बोला, the post set Disa, Disa ने बताया कि मुझे throw post पता चला है, कि वो मर गई है, जिसके हागे हम नेक्स क्लास,